हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम बात करेंगे rail vikas nigam के बारे में। इस कंपनी के अंदर जो हमें यहाँ पर शानदार तरीके से जो मल्टीबैगर रिटर्न देखने को मिले हैं और उसके बाद में फिर से कंपनी में अभी लोअर सर्किट जो दिखाई दे रहा है पाँच पाँच परसेंट का, तो इसका मतलब क्या है? अभी यहाँ पर एक कंपनी क्या फिर रिवर्स यहाँ पर परफॉर्म कर कर दिखाएगी या कंपनी के अंदर यहाँ पर स्ट्रॉन्ग इंप्रूवमेंट की एबिलिटी है क्या? एंड दोस्तों, इस कंपनी के अंदर कुछ ऐसे अनाउंसमेंट जो इंडियन गवर्नमेंट ने कर दिए जिसका इम्पैक्ट हमें बहुत ज़्यादा rail vikas nigam इस कंपनी पर देखने को मिला है। तो क्या-क्या अनाउंसमेंट है, क्या-क्या हो रहा है और हमें कैसी स्ट्रैटेजी रखनी चाहिए। देखिए दोस्तों, तीन टाइप के निवेशक यहाँ पर अभी दिखाई दे रहे हैं इस कंपनी के अंदर। एक तो जो निवेशक यहाँ पर पहले से ही, यानी कि जैसे कि ये स्टॉक जो तीस रुपये, पंद्रह रुपये, बीस रुपये पर चलता था तब से खरीद कर बैठे हैं। कुछ निवेशक यहाँ पर मिड पॉइंट में या यहाँ पर अभी फ्रेश एंट्री अभी जो टॉप पर शेयर जाने के बाद भी लेकर बैठे हैं। एंड कुछ निवेशक है जो फ्रेश एंट्री लेना चाहते हैं। अभी फ्रेश एंट्री लेने वाले जो निवेशक के एक्सपेक्टेशन है इस कंपनी से वो वन थाउजेंड तक के है। कुछ कमेंट में मुझे ऐसा दिखाई दिया। तो कंपनी में रियली उतनी एबिलिटी है क्या, और कंपनी का पूरा यहाँ पर हम काला चिट्ठा देख लेते हैं कि क्या चल रहा है, क्योंकि आपको कुछ ऐसे पॉइंट्स है जो याद रखकर चलने पड़ेंगे और आप ये जो पॉइंट्स है उसको मिस मत करना। देखिए, अंडरस्टैंडिंग अगर हो आपको तो आप अपने राइट डिसीजंस को लेकर आगे जा सकते हैं। एक निवेशक था जो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा और शेयर भी करना चाहूँगा इन्फॉर्मेशन, उनके पास तीस हज़ार शेयर्स थे rail vikas nigam कंपनी के और वो प्राइस था तीस रुपये का। तीस रुपये के यहाँ पर प्राइस में तीस हज़ार शेयर थे और वो मुझे यहाँ पर पूछ रहे थे कि सर करना क्या है। तो मैंने उसका जो भी यहाँ पर कमेंट किया था वो पर्सन ने, तो उनको मैंने एक ही बात कही थी कि कंपनी के अंदर के डिटेल्स आपने देख लिए तो आप यहाँ पर अच्छे रिटर्न कमा सकते हैं। अभी वो निवेशक ने अगर डिटेल्स देखकर डिसीजन प्रॉपर लिया होता और लिया होगा, अब वो ना जाने उनके कभी कमेंट आए नहीं और उन्होंने कभी कम्युनिकेट नहीं किया, बट यहाँ पर उनको मैंने साफ साफ बताया था कि आप देखिए कंपनी के अंदर की डिटेल्स और आप डेफिनेटली आगे बढ़ सकते हैं डिटेल्स को देखकर। तो अभी भी वैसा ही मैं कहूँगा कि आप देखना क्या हो रहा है और आपको ये वीडियो देखकर ऐसा नहीं कि मुझे बताना पड़ेगा या किससे एडवाइस लेना पड़ेगी, आप खुद ही समझ जाएंगे दोस्तों कि कंपनी में चल क्या रहा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और आपको वीडियो अच्छा लगे, मेरे एफर्ट पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब करना, और थोड़ा यहाँ पर वीडियो लेंदी हो जाएगा तो स्पीड बढ़ा कर देख लेना जिससे आपका वक्त बच जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सभी अपडेट्स।
यहाँ पर आप देख सकते हैं कि rail vikas nigam के शेयर के अंदर आज हमें पाँच परसेंट का लोअर सर्किट देखने को मिला। अभी लोअर सर्किट ये ऐसी कंसेप्ट है दोस्तों जिसके अंदर आप शेयर बेचकर नहीं निकल सकते हैं। अगर लोअर सर्किट अभी ये कंटिन्यू होते रहा तो आपको शेयर बेचने का मौका नहीं मिलेगा। लोअर सर्किट मीन्स खरीदने वाला तैयार नहीं है, बेचने वाले सब रेडी है। ऐसा जब कंडीशन क्रिएट होता है मार्केट में किसी शेयर में, उसे लोअर सर्किट कहा जाता है। और अपर सर्किट का मतलब है कि बेचने वाला कोई यहाँ पर इंटरेस्टेड नहीं है और नहीं मार्केट में कोई बेचने को तैयार नहीं है, सिर्फ खरीदने वाले हो तो अपर सर्किट लग जाता है। तो अभी यहाँ पर आप देखेंगे तो rail vikas nigam के अंदर पिछले कुछ समय से आप जैसे एक साल में देखेंगे तो तीन, यहाँ पर तीन डिजिट में यानी कि 300% का रिटर्न मिला है। और आप पिछले एक महीने में भी देखेंगे तो 72% रिटर्न आउटस्टैंडिंग लेवल की ग्रोथ है। और एक बड़ी बात मैं आपको कहूँगा, कंपनी के फंडामेंटल भी उतने ही मैच कर रहे हैं क्या कंपनी के इस ग्रोथ को, वो भी देखना पड़ेगा। देखिए हमने बहुत से ऐसे स्टॉक देखे और एक सिंपल और एक बढ़िया आपको एग्जांपल मैं बताना चाहूँगा, वो था देखिए ट्राइडेंट का। ट्राइडेंट के जब तक फंडामेंटल स्ट्रांग थे, कंपनी के रिजल्ट अच्छे खासे आ रहे थे, तब तक उस स्टॉक को यहाँ पर मार्केट ने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया और वो तीन रुपए का शेयर जाकर सत्तर साठ रुपए तक पहुंच गया। फिर से उसको तीस रुपए तक लेकर आ गए। और आप सभी जानते हैं उसके पीछे रीज़न क्या है, क्योंकि उसका परफॉर्मेंस डाउन हुआ, इन्फ्लेशन का इम्पैक्ट हुआ, बिजनेस उतने अच्छे नहीं चले। तो अभी इस कंपनी की क्या हालत है वो मैं आपको बता देता हूँ। चलिए स्टार्ट करते सभी डिटेल्स और समझ लेते कंपनी के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, मैं सबसे पहले आपको जो पॉइंट डिस्कस कर कर बताना चाहता था और ये आपने देखना भी चाहिए कि देखिए rail vikas nigam ये जो कंपनी है इसको यहाँ पर ग्रांटेड कर दिया है नवरत्न के अंदर। अभी जो भी यहाँ पर आप देखेंगे तो इंडियन गवर्नमेंट के अंडर जो कंपनी चलते हैं उनके कुछ यहाँ पर नौ कंपनीज है, उनको नवरत्न कहा जाता है। तो उसके अंदर rail vikas nigam also include की गई है। आप बोलेंगे सर ये नवरत्न जो यहाँ पर जो भी इनकी यहाँ पर हम ग्रुप कहेंगे कंपनी उसका, उसका फ़ायदा क्या होता है? तो देखिए दोस्तों, जब भी गवर्नमेंट कोई कंपनी के लिए डिसीजन लेती है या ले रहे हैं या लिया है तो उसके पीछे बहुत बड़े उस कंपनी के लिए भी यहाँ पर आउटपुट अच्छे निकल कर आते हैं और गवर्नमेंट को भी। अभी आप जैसे देखेंगे rail vikas nigam limited rvnl Central public sector enterprises of the ministry of यहाँ पर रेलवे आप पढ़ सकते हैं, has been granted Navratna status. और अभी यहाँ पर मैं आपको नवरत्न स्टेटस के बारे में बताता हूँ। इससे क्या होता है, देखिए इनको जो प्रोजेक्ट रहेंगे या यहाँ पर इनके लिए फंड से रिलेटेड जो भी चीज़ें रहेगी, पावर मिल जाएंगे बहुत से, और इनके लिए बहुत अच्छे देखिए फाइनेंशियल ऑटोनॉमी तैयार हो जाएगी एंड इनको ह्यूज ज़बरदस्त तरीके से प्रोग्रेस मिलेगी। ये याद रखना, ये फ़ायदे हैं मैं आपको बता रहा हूँ नवरत्न के। और इसी से यहाँ पर इस स्टॉक में पिछले कुछ समय से तेज़ी देखने को मिली है। और ये जो न्यूज़ है ये कोई पुरानी नहीं, चार मई की है और आज आप सभी जानते हैं नौ मई है, तो ये पाँच दिन पहले की कम ये जो न्यूज़ है। और आप खुद देखिए पाँच दिनों में स्टॉक में कितने बड़े इम्प्रूवमेंट्स हमें देखने को मिले हैं। और ये जो गवर्नमेंट ने पार्ट बनाया इनको, इससे इनको बहुत अच्छे प्रोजेक्ट वगैरह और सेक्टर में भी बहुत अच्छा फुटप्रिंट मिलेगा और इससे इनको आउटपुट मिलते रहेंगे। अभी ये बात हो गई नवरत्न से रिलेटेड जो न्यूज़ आई है गवर्नमेंट तरफ से। अब मैं बात करूंगा, देखिए इस कंपनी के अंदर आपको ये पॉइंट याद रखना पड़ेगा। अभी जो बेनिफिट है वो मैंने आपके आगे रखा, अभी कुछ जो एक निगेटिव पॉइंट है वो आपको याद रखना पड़ेगा। वो है देखिए गवर्नमेंट के जो यहाँ पर स्टेक के बारे में, ये अठहत्तर परसेंट स्टेक है और ये स्टेक कम होने वाला है, एक ना एक दिन अभी हो जाएगा। और गवर्नमेंट ने खुद अनाउंस कर कर अभी इसी बजट में कहा है, उनका बहुत ज़बरदस्त टारगेट है। देखिए डिसइन्वेस्टमेंट या यहाँ पर आप कहेंगे फंड रेजिंग से रिलेटेड जो ये प्राइवेट कंपनीज को यहाँ पर बेचने के लिए, जैसे कि जो गवर्नमेंट कंपनीज है वो, या यहाँ पर आप कहेंगे जैसे कि स्टेक जो होता है वो सेल कर कर फंड कलेक्ट करने के लिए, क्योंकि इतने बड़े बड़े काम जो होते हैं गवर्नमेंट ऐसे कुछ चीज़ों से यहाँ पर करते रहते हैं और उनको डेवलपमेंट के लिए पैसा तो लगेगा। तो अभी देखिए, और एक सेबी का जो रूल है उसके हिसाब से भी यहाँ पर क्या करना पड़ता है, तो शेयर होल्डिंग कम करना पड़ती है 75 से कम। तो अभी एक दिन आपको इसके अंदर जल्द यहाँ पर जो ऑफर फॉर सेल देखने को मिलेगा। और एक बात याद रखना दोस्तों कि ऑफर फॉर सेल लगभग बहुत बार जब किसी कंपनी में शानदार आउटस्टैंडिंग लेवल की तेजी आती है उसके बाद में ही यहाँ पर आ जाता है ऑफर फॉर सेल। ये हो गए जो आपके लिए पॉइंट इंपॉर्टेंट याद रखने लायक। और आप खुद देखिए डीआईएस के पास साढ़े छः परसेंट और डेढ़ परसेंट के करीब एफआईएस के पास स्टेक है। शानदार कंपनी और शानदार स्टेक दिखाई देता है। और कंपनी के ऊपर आप कर्जे के बारे में आप सोचते होंगे तो मैं आपके लिए वो भी पॉइंट क्लियर करता हूँ, यानी कि वो जो भी यहाँ पर निवेशक है लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करने वाले उनको पता चल जाए। देखिए कर्जा कंपनी के पास है 6615, यानी कि यहाँ पर लगभग हम कह सकते हैं कि 6600 करोड़ का कर्जा है। और कंपनी के पास कैश कितना है, यहाँ पर 6790 करोड़ का, यानी कि कंपनी डेट फ्री है, कोई टेंशन इस कंपनी में नहीं दिखाई देता है, जैसे कि कंपेयर करें कंपनी के फंडामेंटल को। तो अभी यहाँ पर इस कंपनी को बेनिफिट क्या है, कंपनी के लिए जो सिचुएशन है वो कैसी है और कंपनी में क्या करना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, आप अगर प्रॉफिट बुकिंग करना चाहते हैं तो डेफिनेटली कीजिए, और आप यहाँ पर इसके अंदर बहुत बड़ी गिरावट देखकर भी और समय दे सकते हैं, दो एक, एक साल से ऊपर ही, एक दो साल के करीब का टाइम पीरियड देना पड़ेगा आपको, अच्छा खासा आउटपुट एक कंपनी से मिलेगा, क्योंकि जो प्रोजेक्ट्स पर ये कंपनी काम कर रही है उसका बेनिफिट मिलना बाकी है और बहुत से इनके अंदर आपको डेवलपमेंट वाले काम देखने को मिलेंगे। और भी इंडियन रेलवे का इंफ्रास्ट्रक्चर उतना डेवलप नहीं है और भी होने वाला है, बहुत सी चीज़ें इंडिया में अभी होनी बाकी है और उसके अंदर इसको बहुत फ़ायदा है क्योंकि गवर्नमेंट के अंडर चलती है कंपनी, इसलिए हो सके उतना आप यहाँ पर इन्वॉल्व होकर फ़ायदा ले सकते हैं। और अभी इनके क्वार्टर फोर के रिजल्ट भी आएंगे, उसको भी यहाँ पर हम स्टडी कर सकते हैं। अभी यहाँ पर ये जो गिरावट है, आप बोलेंगे तो सर एक बात आपको बताना चाहूँगा, गिरावटें होती रहती है क्योंकि जो लोग पहले से खरीद कर बैठेंगे कोई ना कोई पैसा निकालने की कोशिश करेगा। आप यहाँ पर बहुत बढ़िया प्रॉफिट में है तो पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, प्रिंसिपल अमाउंट रखकर या प्रिंसिपल अमाउंट निकाल कर प्रॉफिट री इन्वेस्ट कर सकते हैं, आपकी मर्जी। बट जो चीज़ें हैं वो आप ज़रूर अंडरस्टैंडिंग कर रहे होंगे। बेनिफिट इस कंपनी के फेवर में है, सिर्फ अभी यहाँ पर चार्ट पैटर्न कैसे रिएक्ट करता है वो यहाँ पर मार्केट की सिचुएशन पर है, कोई प्रॉफिट बुकिंग करेगा कोई खरीदेगा, बट कंपनी का फ्यूचर तो ब्राइट है। Thank you.